Welcome back to stock market hill. Federal Bank limited के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आ गए, तो चलिए देखते हैं रिजल्ट कैसे हैं। आज के दिन डेढ़ परसेंट के आसपास में मोमेंटम देखने को मिला है, तो चलिए देखते हैं फटाफट से कि रिजल्ट कैसे आए हैं। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे, सबसे पहले हम लोग क्या समझने वाले हैं कि स्टैंड लोन बेसिस पे कंपनी का कैसा रिजल्ट है। तो अगर आप यहाँ देखेंगे जो डेटा शो हो रहा है वो लाख में हो रहा है। तो अगर आप इनकम देखेंगे, टोटल इनकम, तो इस क्वार्टर में जो है इनकम आई है फोर्टी नाइन हंड्रेड सिक्सटी सेवन, यानी चार हज़ार नौ सौ सड़सठ करोड़ की इनकम इस क्वार्टर में हुई है। पिछले क्वार्टर में छियालीस सौ तीस करोड़ की इनकम थी, एक साल पहले उनतालीस सौ छब्बीस करोड़ की इनकम थी। तो फिर आप कह सकते हैं यहाँ पे जो इनकम है वो बढ़ी है क्वार्टर क्वार्टर पे भी, ईयर ऑन ईयर पे भी। अब बात करते हैं यहाँ पे टोटल एक्सपेंस कंपनी ने कितना खर्च किया है। तो अगर आप टोटल एक्सपेंस देखेंगे यहाँ पे तो 3693 यानी छत्तीस सौ तिरानवे करोड़ के आसपास कंपनी ने इस क्वार्टर में एक्सपेंस खर्च किया है। पिछले क्वार्टर में चौंतीस सौ अट्ठारह करोड़ का किया था, एक साल पहले 3012 करोड़ का एक्सपेंस खर्च किया था। तो एक्सपेंस भी यहाँ पे कंपनी ने ज्यादा खर्च कर दिया है क्वार्टर क्वार्टर पे भी, ईयर ऑन ईयर पे भी। और इस वजह से अगर आप यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट लेकिन यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिला है, जो कि अच्छी बात है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट हमेशा ज़्यादा आना चाहिए। ऑपरेटिंग प्रॉफिट का सिंपली फार्मूला क्या होता है, अगर आप जो भी आपकी इनकम है, इनकम में से अगर आप एक्सपेंस को घटाते हैं तो आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट मिल जाता है। तो इसीलिए बिजनेस कैसा चल रहा है उसके लिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकालना बहुत ज़रूरी है। तो इन्होंने डायरेक्ट निकाल के दिखाया कि इनका जो अब की बार का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो बारह सौ चौहत्तर करोड़ है। पिछले क्वार्टर में बारह सौ बारह करोड़ का था, एक साल पहले नौ सौ चौदह करोड़ का था। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पे ज़्यादा देखने मिल रहा है क्वार्टर क्वार्टर पे भी, ईयर ऑन ईयर पे भी। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे नेट प्रॉफिट कितना आ रहा है, फाइनल प्रॉफिट जो कि आफ्टर टैक्स होता है, तो 803 करोड़ का प्रॉफिट है इस क्वार्टर में, पिछले क्वार्टर में 703 करोड़ का था, एक साल पहले 521 करोड़ का था। तो जो प्रॉफिट है अब की बार ज़्यादा है क्वार्टर क्वार्टर पे भी, ईयर ऑन ईयर पे भी, और रिजल्ट जो है बहुत अच्छे हैं क्योंकि प्रॉफिट पिछले क्वार्टर पिछले साल की तुलना में ज़्यादा अच्छा देखने को मिला। और कंपनी के जो रिजल्ट है वो साढ़े बारह बजे के आसपास देखने को मिले। वहाँ पे थोड़ा सा वोलेटिलिटी था क्योंकि आपको पता है जब भी कोई भी स्टॉक के रिजल्ट आते हैं तो उसके बाद ज़रूर उसमें जो भी ट्रेडर होते हैं वो रडार पे रखते हैं स्टॉक को, जैसे रिजल्ट आता है उस हिसाब से उनका एक्शन वहाँ पे देखने को मिलता है, इसीलिए वॉल्यूम बहुत ज़्यादा आपको वहाँ उस टाइम देखने को मिलता है। तो चलिए अब देख लेते हैं यहाँ पे कंसोलिडेटेड बेसिस पे कंपनी का कैसा परफॉर्मेंस है। तो जस्ट यहाँ पे हम कंपेरिजन करेंगे, तो कंपेरिजन अगर आप करेंगे तो अब की बार की जो इनकम है वो पिछले क्वार्टर और पिछले साल की तुलना में ज़्यादा देखने को मिल रही है। और एक्सपेंस देखेंगे तो एक्सपेंस भी यहाँ पे ज़्यादा आ रहा है पिछले क्वार्टर और पिछले साल की तुलना में। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो वो भी यहाँ पे ज़्यादा आ रहा है पिछले क्वार्टर पिछले साल की तुलना में। जो नेट प्रॉफिट है वो भी यहाँ पे ज़्यादा आ रहा है पिछले क्वार्टर और पिछले साल की तुलना में। तो कह सकते हैं स्टैंड लोन भी अच्छे हैं रिजल्ट यहाँ पे, कंसोलिडेटेड भी रिजल्ट अच्छे हैं। तो यहाँ पे आपकी जो स्टॉक है ऊपर जाना चाहिए जिस तरह से नतीजे आ रहे हैं। तो जैसा कि मैंने बताया था कि साढ़े बारह बजे के आसपास नतीजे आए हैं और जैसे नतीजे आए देखिए यहाँ पे वॉल्यूम आना शुरू हो गया था, क्योंकि वहाँ पर जो भी ट्रेडर होते हैं उनका वहाँ पर एक्शन जो भी होता है, जो भी वो बाय करते हैं सेल करते हैं, उस बिहाफ पे आपको यहाँ पे वॉल्यूम में शोकास्ट हो जाता है विद प्राइस। तो प्राइस भी अब गई है क्योंकि रिजल्ट अच्छे हैं, उसके बाद साइडवे चली गई है। लेकिन मुझे क्या लग रहा है जिस तरह से नतीजे आए हैं आज के दिन जरूर मोमेंटम देखने को नहीं मिला, लेकिन अगर इस स्टॉक में अगर इस स्टॉक में समहाउ जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि अगर ये 145 के आसपास ट्रेड करने लगता है, रुक जाता है, संभल जाता है, या फिर 145 के ऊपर लगातार कंसोलिडेट करता है, तो वहां पे बहुत अच्छा आपको मोमेंटम देखने को मिल सकता है। देखिए इसकी क्लोजिंग कभी भी 145 के ऊपर हुई नहीं है। 145 के ऊपर क्लोजिंग हो तब वहां पे समझ जाइए स्टॉक जो है बहुत ही तेजी से ऊपर जाने वाला है, क्योंकि लगातार जो है इसका अगर आप लॉन्ग टाइम फ्रेम में देखेंगे चार्ट तो वन वीक में देखेंगे तो ऑल टाइम ये लगभग हाई में ही है, ऑल टाइम हाई में ही है ये स्टॉक। आज आज के दिन इसका हाई लगा हुआ था। तो ऑल ओवर मुझे क्या लग रहा है कि यहाँ से 145 के ऊपर अगर ये स्टॉक सस्टेन कर जाता है तो मज़ा आ जाएगा, वहाँ से बहुत तेज़ी से स्टॉक अप ट्रेंड में जा सकता है। जैसा आपने यहाँ पे मोमेंटम देखा, ये जस्ट लाइक ऐसा मोमेंटम आपको फिर से ऊपर की साइड देखने में मिल सकता है अगर 145 के ऊपर ये स्टॉक सस्टेन कर जाता है तो, क्योंकि रिजल्ट भी इसी फेवर में है कि स्टॉक ऊपर चला जाए, इसीलिए मुझे लग रहा है कि यहाँ से स्टॉक बहुत तेज़ी से ऊपर जाना चाहिए। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, स्टॉक को बाय सेल करने से पहले एनालिसिस जरूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।